तो बच्चों होप सो आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो और आपको समझ भी आ रहा है। तो आज की हमारी जो वीडियो है वो है Pressure in fluid पे। तो जान लेते हैं बच्चों फ्लूइड क्या होता है। तो फ्लूइड कोई भी वो चीज जो बहती है यानी कि फ्लो करती है। तो हम लिख सकते हैं fluid anything which can flow. तो कोई भी वो चीज जो फ्लो कर सकती है आपकी, वो फ्लूइड होता है। तो फ्लूइड कौन से होते हैं? लिक्विड एंड गैसेस, ठीक है, ये आपको पता ही है। मोस्ट कॉमन लिक्विड कौन सा होगा? वाटर। और मोस्ट कॉमन गैस कौन सी होगी? ठीक है, मोस्ट कॉमन गैस आपकी हो जाएगी एयर। तो बच्चों हम इन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। अब ये ध्यान रखना है आपको कि अगर हमने वाटर के लिए कोई प्रॉपर्टी बताई कि वाटर ऐसा करता है तो वो हर लिक्विड के लिए, ठीक है, वैसी एयर के लिए बोला तो वो हर गैस में एप्लीकेबल होगी, ठीक है। In the last video we have discuss that solid exert pressure कहां पर? डाउनवर्ड। वो डाउनवर्ड फोर्स लगाता है, ठीक है, किसकी वजह से? अपने वेट की वजह से। सिमिलरली बच्चों फ्लूइड भी क्या करता है? प्रेशर लगाता है, ठीक है, किसकी वजह से? वेट की वजह से। आपको पता है भाई पानी का तो वेट होता ही है अच्छा खासा, है ना, बाहर। वैसे ही एयर का, अगले क्लास में आप पढ़ चुके हो कि एयर का भी क्या होता है? वेट होता है मैटर में, तभी तो हम बोलते हैं यानी कि air is also a matter, ठीक है। तो एयर का भी वेट होता है, तो यानी कि फ्लूइड भी प्रेशर एग्जर्ट करता है जिस कंटेनर में उसे रखा जाता है, ठीक है, उसमें वो प्रेशर लगाता है। अब फ्लूइड की यानी कि जो फ्लूइड है उसकी एक खास बात, वो खास बात क्या है उसे देख लो भाई। जो खास बात है, जो फ्लूइड है, fluid exert pressure in all direction, ठीक है, जो फ्लूइड है वो हर डायरेक्शन में प्रेशर एग्जर्ट करता है। देखो कैसे, ठीक है भाई, डाउनवर्ड तो करता ही है ग्रेविटी की वजह से आपका, ठीक है। अब यानी कि भाई चारों तरफ करता है, यानी कि ऊपर भी तो करता होगा। सबसे बेस्ट एग्जांपल सबने देखा है अपने घरों में, हम सब नहाते हैं पानी के मग्गे से, ठीक है। तो भरा हुआ मग्गा अगर आप लोगे, जब भरा हुआ मग्गा हम लेते हैं तो यानी कि उसका वेट होता है अच्छा खासा, ठीक है। जैसे हम उसे पानी में डिप करते हैं, अगर हम, ठीक है, पानी में डिप करते हैं तो लॉस इन वेट होता है। सिमिलरली अगर आप कोई स्टोन लो एयर में पकड़ो उसको, ठीक है, तो आपको उसका वेट लगेगा ठीक ठाक। जैसे ही आप उसे अगर पानी में डालोगे तो पानी में क्या है, उसका वेट आपको हल्का लगेगा। तो यानी पानी क्या कर रहा है, आपकी मदद कर रहा है उसे लिफ्ट करने में। तो यानी कि जो वाटर है आपका वो क्या करता है, एक अपवर्ड फोर्स लगाता है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों हम कह सकते हैं ना, ऑब्जेक्ट यानी कि फील होता है लॉस इन वेट जब उसे लिक्विड में यानी कि वाटर में डालते हैं हम, है ना, वाटर से उठाते हैं तो हमें फील होता है there is loss in weight. जैसे ही पानी से ऊपर आता है तो एकदम से वेट हमें वो ऑब्जेक्ट बाहर ही लगता है, है ना, ये सबने फील करा है। यानी कि मग्गा अगर आप यानी भरा हुआ मग्गा आप पानी का एयर में पकड़ोगे तो आपको वेट लगेगा उसका, ठीक है। जैसे आप उसे पानी में डालोगे तो आपको हल्का लगेगा, है ना, लगता है ना। तो जिनको नहीं लगता जिन्होंने ये फील नहीं करा वो आज ही मग्गा में भरा हुआ उसे एयर में पकड़े तो आपको भारी लगेगा, और फिर पानी में डाल के देखो तो आपको हल्का लगेगा। तो बच्चों ये लिक्विड की टेंडेंसी है, ठीक है, या हम बोले ये फ्लूइड की टेंडेंसी है कि वो एक अपवर्ड फोर्स लगाती है, इसलिए हमें लॉस इन वेट फील होता है। तो हम लिख सकते हैं that it is a tendency of a liquid exert an upward force on an object placed in it is called। तो उसका एक नया नाम है, क्या उसका जो नाम है ब्योंसी, ठीक है, उसको हम ब्योंसी बोलते हैं, ठीक है। जो टेंडेंसी है लिक्विड की कि अपवर्ड अपवर्ड फोर्स, जो अपवर्ड फोर्स एक्ट हो रही है, ठीक है, सो हम बोल सकते हैं upward force acting on an object immersed in a liquid, ठीक है, is called, is called buoyant force, या हम बोलें उसको हम बोलते हैं अप थ्रस्ट। और थ्रस्ट तो आप पढ़ चुकी हो, थ्रस्ट क्या था आपका, यानी कि फोर्स लगती है perpendicular toward the surface. Liquid में भी फोर्स लगती है परपेंडिकुलर, बट यहाँ पे अप आ गया ना, तो यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन में, क्लियर है। तो अपवर्ड फोर्स लग रही है, उसको हम बोलते हैं ब्यॉन्ट फोर्स। और जो लिक्विड की टेंडेंसी है जिससे अपवर्ड फोर्स लगती है उसको हम बोलते हैं ब्योंसी, क्लियर है, ठीक है। अब हम करते हैं कि जो ब्योंसी है वो किन किन फैक्टर पे डिपेंड करता है। देख लेते हैं ब्योंसी किन किन फैक्टर पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो पहला हो जाएगा आपका first, that is volume of an object immersed, ठीक है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा आपके ब्योंसी के, ठीक है। Volume of an object immerse वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ब्योंसी के। अब देखो कैसे, ठीक है, मैंने एक कंटेनर लिया, उसमें लिक्विड भरा हुआ है, ठीक है। अब जो हमारा एक ऑब्जेक्ट है जिसका वेट है फाइव के जी, ठीक है, उसको हमने स्प्रिंग बैलेंस से कनेक्ट कर दिया, तो हमें फाइव के जी दिखा रहा है वेट, ठीक है, अभी लिक्विड में नहीं डाला हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, ठीक है, ये लिक्विड है आपका, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा यानी कि पानी में इमर्स कर देंगे, अभी भी ये स्प्रिंग बैलेंस से कनेक्ट है, तो अब क्या होगा, स्प्रिंग बैलेंस में कुछ लॉस इन वेट होगा। रेट ले लेते हैं टू के जी, ठीक है, टू के जी वेट ले लेते हैं। अब नेक्स्ट फिगर देखो, अगेन ये पानी लिक्विड, ठीक है, इसको थोड़ा सा और ज़्यादा हमने इमर्स कर दिया, ठीक है, स्प्रिंग बैलेंस में ही। अब हमें और वेट कम दिखाएगा, यानी कि वन के जी, ठीक है। तो यानी कि जितना वॉल्यूम ऑब्जेक्ट का पानी में इमर्स हो रहा है उतना ही क्या हो रहा है, लॉस इन वेट, यानी कि उतने ही ब्योंसी, ब्यॉन्ड फोर्स ज़्यादा लग रही है अपवर्ड डायरेक्शन में, that's why there is a loss in weight, ठीक है। तो जितना ज़्यादा वॉल्यूम पानी में इमर्ज होगा उतनी ज़्यादा अपवर्ड फोर्स लगेगी या उतनी ज़्यादा ब्योंसी होगी। क्लियर है चीज़? नेक्स्ट देख लेते हैं, ठीक है, डेंसिटी। तो डेंसिटी ऑफ अ लिक्विड, ठीक है, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है ब्योंसी के। तो जितना ज़्यादा डेंसिटी होगी लिक्विड के, देखो कैसे भाई अपवर्ड फोर्स आपकी एयर भी लगाती है, लेकिन हमें फील नहीं होती क्योंकि वो जो अपवर्ड फोर्स है वो बहुत हल्की है बच्चों, ठीक है। देखो कैसे, अगर वही पानी का मग मैंने एयर में पकड़ा है तो मुझे फील होगा कि उसका वेट है, उसी मग को मैं पानी में डालूंगा तो मुझे लॉस इन वेट फील होगा, होगा ना, सबको होगा ये, ठीक है। अगेन जिन्होंने नहीं देखा है वो आज ही करके देख लो इसको तो, ठीक है, उनको जरूर फील होगा ये चीज़। तो यानी कि भाई जो डेंसिटी है वाटर की वो एयर से ज़्यादा है, ठीक है बच्चों। एयर भी अपवर्ड फोर्स लगाता है बट वो हमें फील नहीं होती, वो इग्नोर कर लेते हैं हम, ठीक है, नेग्लिजिबल एक तरह से वो। तो इसलिए वाटर की डेंसिटी ज़्यादा है, इसलिए ब्योंसी भी ज़्यादा है उसकी, इसलिए हमें लॉस इन वेट होता है जब पानी में कोई चीज़ हम उठा रहे होते हैं तो उसका वेट हल्का लगता है, ठीक है। नॉर्मली बुक में यही दो फैक्टर दिए होते हैं, मैं आपको तीसरा फैक्टर बताता हूं, देखो, ठीक है, temperature, temperature of a liquid, ठीक है, टेम्परेचर ऑफ अ लिक्विड ये हो जाएगा आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ब्योंसी के, ठीक है। कैसे भाई, अगर आप पानी को हीट करोगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मॉलिक्यूल एक्सपेंड करेंगे, दूर दूर जाएंगे, और दूर दूर जाएंगे तो डेंसिटी डिक्रीज हो जाएगी, और डेंसिटी डिक्रीज होगी तो ब्योंसी भी डिक्रीज होगी। क्लियर है? ठीक है, तो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करती है। होप सो आपको समझ आ गया हो अच्छे से। समझ आ गया तो बच्चों लाइक जरूर बनता है, साथ ही साथ कमेंट करो, आपको समझ आया तो भी कमेंट करो और नहीं आया तो, तो कमेंट जरूर करना है आपको, ताकि मैं उसका रिप्लाई दे सकूं आपको, ठीक है। Thank you.